तो आज हम बनाने वाले हैं Digital Clock वो भी HTML, CSS और JavaScript के इस्तेमाल से देखिए HTML से हम structure त्यार करेंगे और CSS से हम design त्यार करेंगे और इसके अलाबा JavaScript से हम करेंगे इसका action त्यार कि हम Clock को किस तरह से run करें Clock चलती कैसे है, उसका time हम, system का time हम कैसे लेंगे तो चलिए शुरू करते हैं और करते हैं इसका practical तो आज देखिए हमने desktop पर demo folder रखा है demo folder को खोल लेते हैं और देखिए इसके अंदर हमने एक folder बनाया हुआ है JavaScript का और इस folder को भी खोल लेते हैं और इसके अंदर हम बनाते हैं एक folder और और जिसका नाम दे देते हैं देखी यहाँ पर Digital Clock और यह फोल्डर बनाने के बाद इसको हम close करते हैं और चलिए अब हम खोलते हैं इस बार Visual Studio अब देखें यहाँ पर हम सबसे पहले इसका Sidebar On कर लेते हैं और Sidebar On करने के बाद अब हम चलते हैं फाइल में और यहाँ पर फोल्डर को Open करते हैं और हम वो वाला फोल्डर ले लेते हैं जो हमने बनाया था Desktop, Demo और JavaScript और इसके बाद Digital Clock यह वाला फोल्डर हमने Select कर लिया Select करने के बाद देखी यह फोल्डर यहाँ पर आ जाएगा देखो इसके जो साइज है वो जूम हो जाता है देखो डिजिटल फोल्डर यहाँ पर आ गया और अब देखो यहाँ पर बनाते हैं New File और इसका नाम रख देते हैं Index.html और इसके बाद इसको एंटर करते हैं जैसी एंटर करते हैं देखो यहाँ पर यह इंडेक्स.html खुल गया और देखो यह जो Index.html हमने फाइल यहाँ पर बनाई है अगर हम इसको क्लोज करने के बाद हम Business Studio खोल लेते हैं और इसके बाद देखो यह जो है इसको साइड बार को मैं यहाँ से अभी बंद कर रहा हूं और देखो इसका जो जूम लेविल था इसको मैं कंट्रॉल माइनस दबा कर कम कर रहा हूं और इसके बाद देखे यहाँ पर हम HTML फाइल को तो Control दबा कर और Scroll वार हम इसको ऐसे करेंगे तो देखो यह इस तरह से Zoom लेविल बढ़ जागा और व्यू में जाकर यहाँ पर और देखो वर्ड रैप कर दीजी यह वर्ड रैप हो जाएगा देखे यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आ गया अब देखो यह डॉकुमेंट यहाँ पर चेंज कर देते हैं, यहाँ लिख देते हैं डिजीटल क्लॉक और इसके वर्ड करते हैं और अब इसको हम लाइव सरवर अन करते हैं तो हम राइटिक एलिए यहाँ पर? आप और थे से इसको बता देते हैं बंद करते हैं कि यहां पर हमने कर दिया एंड डिजिटल क्लॉक और इसके बाद डिजिटल क्लॉक के अंदर टाइम नाम की हम एक डिविजन मना लेते हैं और फटा-फटा हमें HTML का पूरा structure त्यार कर लेते हैं चलिए शुरू करते हैं और टॉक व स्विजल स्चेरिटल क स्विजल स्विजें में पूर्ज़ कर दिदाती घाष शुरू कर लेते हैं तो देखो यह HTML से पूरा structure त्यार हो गया अब हम इसकी styling करेंगे CSS से तो CSS से हम पूरी styling करेंगे color correction जैसा कि मैंने आपको शुरू में इसको clock को दिखाया था किस तरह की है तो वैसी हम पूरी styling अब हम करने वालें CSS से तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं उसमें क्या क्या होता है तो चलिए इसके लिए हम फिर से sidebar on करते हैं और sidebar on करने के बाद फिर से यहां से हम plus click करते हैं और यहां पर हम देते है style.css, हमने फिर से एक यहां पर फाइल बनाई, style.css, और यह जो style.css फाइल बनाई है, इसको हम यहां पर लिंक करते हैं, HTML में, और इसको sidebar को भी हम बंद कर रहे हैं, और देखो, यहां पर हम लिंक कर दे रहे हैं, इस जगा पर, तो नीचे head के अंदर हम लिंक करेंगे, तो उसके लिए हम लिखते हैं, देखो link, हम link लिखने के बाद जैसी हम इस पर click करते हैं, और हम यहां पर देते हैं style.css, यह हमने यहां पर इसको link कर दिया, save किया, और save करने के बाद देखो, यह जो file style.css यहां पर link हो गई, अब हम चलते है style.css में और इसमें देखिए, शुरू करते हैं इसकी styling, तो सबसे पहले देखिए, हम यहां पर क्या करते हैं, star लगाते हैं, और सब की margin padding जो है, हम zero कर देते हैं, इसके लाब देखो, यहां पर हम एक new font family ले रहे हैं, जो मैं अभी तक use नहीं करी, पहली बा save करते हैं, तो आपको नज़र आएगा, फर्क नज़र आएगा, देखो यह different font family हमारे पास है, इसके बाद देखिए, कुछ common property हैं, वो हम यहां पर लिख लेते हैं, और वो हम अलग-अलग divisions के उपर apply करेंगे, तो वो common property हैं, देखिए, display flags, justify content center, और align item, center, अब यह कुछ common properties ह किस-किस division के उपर या कौन से content के उपर हम इसको apply कर सकते हैं, तो सबसे पहले कょ मैं इसको body के उपर apply करूंगा, तो नहीं यहां पर body, मैंने body निग दिया, कॉमा लगाया, तो यहां पर body के अलावा हम दूसरी divisions में भी इसको apply करते हैं, तो हम जैसे time के अंदर apply कर सकते हैं, .time यह एक division है जिसका मैंने देखो यहाँ पर देखो यह time की division देखो यहाँ पर time class है देखो इसको हमने यहाँ पर apply कर दिया हम save करते हैं तो देखो यह जैसे हम time को apply किया हमने देखो यह center में आ गया अब इसके लाबा body में अगर कुछ और property apply करना है तो उसके लिए हम अलग लिखेंगे तो देखो हमने यहाँ पर body लिखा body के अंदर हमने कर दिया minimum height और वो कर दिया 100 VH 100 VH मतलब हो गया हमारा के यह बिल्कुल center में आ जाए तो देखो हम save करते हैं तो देखो यह center में आ जाएगा अब इसके लाबा हम जितनी भी properties इस्तेमाल करेंगे HTML के tags या selectors पर वो हम यहाँ पर फटाफट कर लेते हैं CSS से और बाद में देखते हैं इसका result तो चलिए शुरू करते हैं बाद में से नाएट हैं यह बिल्स बल्ट वेहेदा साव़ हैं और इतनी चुरू करते हैं झाल झाल अगूश अगल मेंग अवार्श अग्यों कि अरॉश झाल आवह वार्व देखिताश अपृतियो अपूशल एज एडिसाल अपूशल एडिसाल अपूशल एडिसाल लत मेंगे अपूश स्क्केut झाल यहीं लिए जाएगंगगंगगंगग एंभा कि अधिज एगलना युझ घजायं अवें कि अटुछ सेंगा नार नांग अगार विंघ्टी जएके अजाएगग टेशग श्याट विंट्टी जाएगग अग्टुम जट्स एंगाउ में और बाएगग हैं भूइ आइछ आप लाग्त इंख लाग्तियों आबछेशनाफ दिए थैंवे लिए लूजय हुआ हुआ याग्तियों आप्रशाई लग टूणाछिए हुआ कि अज लूब जाग्तियों लूब लूब सेट लूब कि रवस्टैछें लूबू लुब लूबिय। तो यह CSS से इतने डिजाइन बन के तियार हो गया अब हम क्या चाते हैं जो पीछे इस box के पीछे जो shadow है यह animated glowing shadow हो मतलब gradient के type और animated shadow हो तो उसके लिए हम क्या करते हैं उसके लिए भी देख लीजे फटाफट हम CSS से वो भी काम कर लेते हैं अछापट यह जो सब्सक्राइब जर वो बालाव से फिर्दाट इस नह नहीं जो जह और भी कर फ्सक्याइब तो देखो यह एनिमेशन चल पड़ा हमने जो एनिमेशन के कलर दिये और जो एनिमेशन बनाया वो देखो यहाँ पर यह चल पड़ा ब्राइट होगे ना, देखो ये ब्राइट कलर, अब तो कोई सारा डिजाइन तयार है, जो हम बनाना चाहरा है थे, HTML, CSS लगा कर हमने Clock को Complete कर लिया, अब ये डिजाइन तयार है, डिजाइन तयार होने के बाद, अब हम क्या करते हैं, कि हम Java Script से इसको Run करते हैं, इसको देखते हैं कैसे Run होगी, तो चलिए Java Script में चलते हैं और इसको Run करते हैं, तो अज उसके लिए हम चलते हैं HTML में, और HTML में जानने के बाद, अब हम Inline Java Script को Use करेंगे, यहाँ पर Inline, तो Body से पहले हम यहाँ पर Script लगा देते हैं, देखिए हमने लगाया Script Tag, हमने यहाँ पर लिख दिया जी, Script, हमने Script Tag लिखा दिया, और देखो ऐसे हमने Script को बंद कर दिया, अब हम यहाँ पर Script Tag में ही वो सारी चीज़े करेंगे, जो हम Java Script से करने वाले हैं, तो चलिए हम सबसे पहले function मना लेते हैं, और function हम यहाँ पर देते हैं clock, और clock नाम का function मना दिया, और इसके बाद हम इसके अंदर जो भी काम कर रहे हैं, वो इस function के अंदर ही करेंगे, सब को, तो चलिए हम variables में store करते हैं, सबसे पहले हम यहाँ पर let नाम से एक variable declare करते हैं, और अब की बार hrs नाम से हमने इसको variable को declare किया, और यहाँ पर हम देते हैं document.getElementById, अब यह ID क्या है, वो ID है hours की, hours, तो हम क्या करते हैं, यहीं पर हम लगाते हैं, देखो, ID के बाद ऐसे, और इसके अंदर ID क्या है, देखो, आपर आपको ID पता से लिए क्या है, यह क्या है ID, hours, देखो, यह ID है, तो इसके बाद हम वहाँ inverted column में वही चीज़ लगाते हैं, देखो, hours यहाँ पर लिख देते हैं, हो, यू, आरेस, hours हमने लिख दिया, अब ऐसे ही हम सबको declare करते हैं, इसके हम copy कर लेते हैं, control C, copy करके हम पेस्ट करते हैं इसको, चार वार, penlt V, हमने चार वार इसको पेस्ट कर लिया, आप देखो, यहाँ पर, यह हमने declare किया, hours के लिए, आब इसके लिए हम बदेख दिया, minutes के लिए, तो हम यहाँ पर लिख दिया, minutes हमने लिख दिया है, minutes, और जो ID है, मिनट्स की वहाँ पर मिनट्स की देखो आईडी भी यहाँ पर मिनट्स ही होगी देखो यह मिनट्स है तो यहाँ पर हम आईडी मिनट्स दे देते हैं सेम हम दे दिया यहाँ पर मिनट्स हमने दे दिया इसके लावा देखो यहाँ पर seconds और यहाँ पर भी इसका आईडी जो है वो seconds ही है देखो seconds हमने id देदी इसकेलाब passar देखो जो हमारे पास है period हम यहाँ पर period लिखते हैं period ही दिया इसका time देखो यह id period यह देखो यहाँ पर pe rig rig Sket हमने यह दिया यह हमारे पास जो id थी उनका data क्या हुआ हमने इन variables में store कर लिया अभी variables जहाँ जहाँ पर हम इन variables को run कराएंगे वहाँ वहाँ समझ लीजिए यह ाइडी इस run हो रही है उन आइडी इस में वो काम हो रहा है तो यह हमरे पर store हो गया तो अब हम क्या करते हैं हम और variable declare करते हैं जिसमें हम system के time को store करेंगे तो हम यहाँ पर यह तो देखो यह function का है function को आप यहाँ पर रहने दीजिए function को नीचे ले आईए ऐसे और देखे इसको ऐसी यहाँ पर रहने दीजिए अब यहाँ पर एक variable और डिकलर करते हैं हमने करते हैं let let h नाम से हमने declare किया वेरेबिल और देखो यहाँ पर हम करते है new date यह inwild function है इसका inwild तो new date और हमने जो new date हमने यहाँ पर लिए है इसके बाद dot अब हमने करते है get hours, हम यहाँ पर कर लेंगे get hours तो hours हम लेलेंगे get hours हमने get hours लेडिया और इसके बाद इसे बंद किया ऐसे अब ये जो है हमने edge के अंदर system के hours को store कर लिया इसको हम copy कर लेते हैं आप देखो यहाँ पर visual basic में जो copy करने का system बड़ा असान है आप जो alt shift दबा कर down arrow दबाएं तो ये copy हो जाता है अब देखो यहाँ पर हमने क्या किया यहाँ पर हमने कर दिया जी am minute और देखो यहाँ पर hours की जगा हम क्या करते हैं minutes कर दे रहे हम कर देते हैं minutes ऐसे minutes कर दिया और यहाँ पर हमने second किया तो यहाँ पर हम hours की जगा यहाँ second कर देते हैं seconds और और इसके बाद हम यह देखो यहां पर लेट यह अलग हम मनाते हैं देखो यह हम देते हैं एम पीम नाम से हम दिखते हैं इसको एम पीम और एम पीम क्या है यह हम क्या करते हैं आवर्स जो है वो अगर 12 से कम हो तो एम हो जाए 12 से जादा हो तो पीम हो जाए उसके लिए हम कंडिसन कैसे लगेंगी देखो यह भी यहां पर हो जाएगा और कंडिसन ऐसे लगाते हैं हम यहां पर बताएंगे एच अगर बड़ा हो या बराबर हो किसके बारा के तो आपने कर दिया जी बारा के बारा से बड़ा हो या बराबर हो तो क्या हो जाए तो यहां पर आप क्व दीजे एम, यह तो फिर एम रहे तो हम किया एम, यहाँ पर एम कर दिया, तो अब यह यह तो पी एम हो जाएगा, बारा से बड़ा होगा, और अब बारा से छोटा होगा, तो एम हो जाएगा, तो यह condition आप इस तरह से भी एक line में लिख सकते हैं और उस condition की जो value होगी वो store हो जाएगी, am, pm के अंदर ठीक है, अब देखें, यह हमारे पास am, pm और यह सब चीजे हो गई, अब हम क्या करते हैं यहाँ पर वही जो हमने यह declare किये हैं, यह जो यहाँ पर declare किये थे hours के अंदर, इसके हो जाए html inner, वो हम बता दें, देखो equal to h हो जाए, यहाँ एच के अंदर जो value हो, वो html के साथ inner करके hours में show हो जाए तो यह हमने यहाँ पर बता दिया ऐसे ही हम सब के लिए यहाँ पर copy कर लेते हैं तो यहाँ पर alt shift और नीचे वाले arrow दवाएंगे, तो देखो यह इस तरह से नीचे आ जाएगा, ठीक है, अब यहाँ पर hours की जगा हमने क्या कर दिया, minutes और minutes के अंदर जो show होना है, वो क्या होना है यहाँ पर जो M है, यहाँ पर हमने क्या कर दिया, M कर दिया इसके लाब देखो यहाँ पर second, तो second के अंदर जो show होना है, यहाँ पर हम second ले ले लेते हैं, हमने कर दिया seconds, और second के अंदर क्या सो होना है, देखो यहाँ पर S सो होना है, तो हमने यह S कर दिया, अब इसके लाब देखो period है यहां पर पिरेड है, अब झाया है, अब पिरेड की जगा, यह गर्ट यहरी लिए लिए, पिरेड कर दीज़ेично, आब पिरेड का अंब अधर क्या सो होना है, जो धेक। यह ए-m-p-m हम ने क्या कर दिया ए-m-p-m, हमने क्या कर दिया, ए-m-p-m, हैसे कर दिया अब देखो यह हमने कर दिया इसको सेब करते हैं और सेब करके यहां पर रिफ्रेस करते हैं तो देखो रिफ्रेस करने के बाद अब यह शो नहीं हो रहा अभी बज़े यह है कि जो हमने function declare किया, इसको हमने function को यहां पर running किया, तो हम यहां पर function का नाम दे जेते हैं, हमने लिए clock, और बस ऐसे function का नाम दिया, और देखो यहां पर save किया, जैसी यहां पर save किया, यहां बब जो system का time है, 12.47 PM, तो देखो 12.47 PM, यहां पर आ रहा है, ठीक है अब देखो यहाँ पर जितनी बार refresh करेंगे तो देखो यहाँ पर system का time जो है वो change हो रहा है तो यहाँ पर भी change होता रहेगा लेकिन यह update होता रहे इसके लिए हम क्या करते हैं देखो यह जो function है यह वाला function clock इसको set interval कर देते हैं और कॉमा लगाने के बाद कितनी बार refresh होता है कितने time के बाद तो आप 1000 कर दिए 1000 मतलब हो गया एक second में हर second में यह refresh होता है हर second में यह run होता है जो script है हर second में run हो तो हम इसको save करते हैं save करने के बाद देखो यहाँ पर जाए मतलब कि यह 24 वाला टाइम देगा कि 13 फिर यह 24 के बाद फिर 123 करेगा ठीक है इसके बाद अगर क्या होता है कि यह एक बजेगा तो उससे पहले 0 भी नहीं लगने देगा तो इस सब चीजों को हम यहां पर हल कर लेते हैं और फिर एक बजे मैं इसका रिजल्ट आपको बाद हाए बारगा हो जाए बारह जब बजे तो उससे बड़गा हो जाए ऐच एक ड़ ubiqu हो जाए तो उस टाइम पर हो जैसी 12 से बढ़ा हो तो उस टाइम पर यह होना चाहिए कि एक होल टू एक वाह 4 से माइनस कर दो उसको जैसे ही 12 से बड़ा हो तो 12 से माइनस हो जाए तो माइनस और 12 तो 12 से माइनस होगा तो जिसे 13 हुआ तो 12 से माइनस कर देंगे तो वो हो जाएगा 1 जैसे 14 बजे तो 14 में 12 से माइनस करेंगे वो हो जाएगा 2 तो सेब करते हैं तो अभी तो देखो यहाँ पर सेब करने का कोई रिजल्ट आएगा नहीं लेकिन ये जब 13 बजेंगे तब पता चलेगा ठीक है और अब क्या करते है इसके लाबा अगर एक बजे जब एक बजेगा तो उससे पहले 0 भी आना चाहिए जेरो नहीं आएगा अभी एक दिखाएगा तो हमने 1 से पहले 0 भी आना चाहिए ये भी हमें शो करना तो क्या हो, तो इसके बाद हम यहां पर बता देते हैं, कि जब क्या हो, उस टाइम पर 0, 0 उसमें पिलस हो जाए, यहीं, पिलस हो जाए, H के अंदर 0, और अगर ऐसा ना हो, अगर H 10 से छोटा ना हो, तो यह क्या रहे, तो वही वैलीव सो कर दे, जो H की है, ठीक है, तो H की व अब तीन ये चार बार हम डुप्लिकेट करते हैं जितनी बार हमें चाहिए तो इसके बाद हम यहाँ पर M में बता जिते हैं कि M जो है वो 10 से चोटा हो तो भी M के अंदर यह जुड़ जाए तो देखो M के अंदर यहाँ पर जुड़ जाए ऐसे ठीक है अब ऐसी हम S की बात करते हैं S अगर 10 से चोटा हो तो यह S जुड़ जाए तो हम यहाँ पर S में 0 जुड़ जाए पहले तो देखो S में 0 जुड़ जाए अब यह Extra आगया इसको हटा दीज़े यहाँ पर तो यह देखो यह हो गया था मुझे M करना इसको और इसको मुझे S करना यहां पर यह भी तो इसमें भी तो चेंज़ेंज होने चाहिए थे सेव किया सेव करने के बाद देखो यहां पर अब समझ में आगा देखो 00 आ गया 00, 00, 00, 00, 00, 00, 00, 00 हो गया अब देखो यह ऐसे ही यह जब बज़ेगा टाइम होगा पूरा तो देखो यह भी आ जाएगा ठीक है तो इस तरह से हम 0 मतलब अगर सिंगल डिजिट है तो उससे पहले 0 कैसे आएंगे तो यह यह वाली जो मैंने कंडिशन लगाईगी यह वाली यह लगेंगी और अगर 12 से कम हो और 12 से उपर 13 14 हो तो उससे पहले क्या हो को 12 मैंसे माइनस हो तो यह वाली कंडिशन लग जाएगी तो यह सारी कंडिशन कंडिशन कंप्लीट हो गई और यह आपकी जो बहुच है यह भी पूरी हो गई अभी एक बज़ने तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ तो यह देखिए एक बज़ गया और एक बज़ते ही देखो आपके सामने देखो एक भी बज़ गया और उसके पहले जीरो आ गया और देखो यहाँ पर पी एम भी है और यह आगे नहीं बढ़ा 13 नहीं बज़ अब मैं आपको यहाँ पर इसको कमेंट करके दिखाता हूँ जैसे मालीजी इसको मैं कमेंट कर रहा हूँ ठीक है इसको मैं कमेंट करता हूँ यहाँ पर यह जो मैंने इफ की condition लगाई थी, इसको मैं comment करता हूँ, ऐसे, और save करता हूँ, save करने के बाद देखो, यहां पर आपको, तेरा बज़ रहा है, बज़ गया है, बज़ गया थेरा, अब देखो, यह जो मैंने यहां पर condition लगाई थी, आपके साँज में आगया होगा, कि 12 से minus हो जाए अगर 12 से ऊपर चले तो 12 माइनस हो जाए 13 हुआ तो 12 माइनस हो जाए तो देखो क्या हुआ, यहाँ पर सेब किया, तो 12 माइनस हुआ तो एक बज़ गया, ठीक है, यहाँ पर भी सिस्टम में भी एक बज़ ज़ँ है, ठीक है और देखो A.M. P.M. वाला सिस्टम तो आपके समझ में आगया होगा कि 12 से अगर बड़ा हो H या बराबर हो बारा के तो P.M. हो और 12 से छोटा हो तो A.M. हो मतलब 1 से 12 तक और 12 तेरह 14 जब चलेंगे तो पो P.M. हो जाए तो यह भी 13 चल रहा है ना हमने यहाँ पर किया है इसको एक मना 13 चल रहा है तो P.M. आरा है इसके लाब देखो उसके पहले जीरो लगाने वाली बात देखो यह है यहाँ पर अगर मैं इसको ऐसे बंद कर दूँ यहां से comment कर दूँ तो देखो आपको पता चल जाएगा save करें तो देखो zero यहां पर नहीं आएगा देखो लगा हुआ देख रहे हैं आप एक मिनट और एक बजा हुआ है दो मिनट तो देखो यह है ना तो इसके लिए आप comment को यहां से हम comment को हटा रहे हैं और save कर रहे हैं तो देखो यह zero लगा रहा है तो देखो यह इस तरह से काम कर रहा है तो समझ गए आप तो देखो इस तरह से हमने digital clock को बनाया तो अगर आप इसको इस digital clock को अपने किसी website में लगाए अपने project में लगाए जैसे portfolio आप बनाएंगे या फिर कोई website बनाएं तो बहुत अच्छे मतलब चार चांद लगा देगी एक किलोगा आपके website में तो guys अपनी website में आप बना सकते हैं बड़े आसा नहीं जैसा कि मैंने आपको बताया और इसको आप सीखें प्रैक्टिस करें तो guys इस tutorial में इतना ही कैसा लगा आपको tutorial अगर आपको अच्छा लगा तो like करें शेयर करें और guys अगर कुछ कहना है तो comment box में लिक कर बताएं guys अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe करें और well icon को दावाना न भूलें जिससे कि आपको हमारे notifications मिलते रहें तो guys मिलते हैं next tutorial में तब तक के लिए take care and bye bye